हाय गाइस, मैं हूं अमिता और स्वागत है आप सभी का मेरे channel fit life by Amita पे, जहां मैं अमेरिका की लाइफस्टाइल दिखाती हूं, visa के बारे में बताती हूं, अमेरिका की जॉब्स के बारे में बताती रहती हूं। तो अगर आप सब मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो आप लोगों को पता होगा कि कुछ महीनों पहले मम्मी अमेरिका आई हैं B one B two category visa पे। तो मम्मी का इंटरव्यू कैसे हुआ, किस लैंग्वेज में हुआ, अगर आपको English नहीं आती तो आपका इंटरव्यू कैसे होगा, यहाँ अमेरिका जब आप पहुंचोगे तो एयरपोर्ट पे आपसे सवाल कैसे पूछे जाएंगे, English में पूछे जाएंगे, हिंदी में पूछे जाएंगे, वो सारी डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में मैं दूंगी। तो पूरी वीडियो एंड तक देखना और समझने की कोशिश करना। मम्मी TOURIST VISA पे आई हैं यहाँ पे, और ये visa एक बार अप्रूव जब हो जाता है तो आपको 10 साल के लिए मिल जाता है। तो मम्मी का 10 साल के लिए हो गया है ये visa, तो अब कोई टेंशन नहीं है। मम्मी अगली बार जब मर्जी आप आ सकती हो, क्योंकि कोविड जब से हुआ था तो ये बंद था 3 सालों तक। और बुक कैसे कर सकते हो, उसका ट्रिक क्या है, ये भी मैंने अपने पुराने Videos में बताया हुआ है। मेरे प्लेलिस्ट में जाना और वहां पे जॉब्स एंड visa कैटेगरी में जाके सारी Videos आप देख सकते हो।
जब भी आप अपॉइंटमेंट बुक करते हो।
वहां पे आपको हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है। जी हाँ दोस्तों, वो कर लेने से बहुत ही आसानी से चीजें हो जाती है। अगर आपका कोई और लोकल लैंग्वेज है, जैसे कि मराठी हो गया, तेलुगु हो गया, कन्नड़ा हो गया, तमिल हो गया, बंगाली, पंजाबी, कोई भी लैंग्वेज है आपका, वो आप डाल सकते हो। उसमें बहुत सारे लैंग्वेजेस के ऑप्शन आपको दिखेंगे। तो जब मम्मी दिल्ली वहाँ US कॉन्सुलेट में पहुंची तो उसके बाद का प्रोसेस मम्मी आपको खुद बताएंगी। तो उसके बाद जैसे तुम पहुंची वहां पे तो फिर क्या हुआ?
दर्शक को नमस्कार, मेरा प्यार भरा नमस्कार। जब मैं गई तो जो ऑफिसर थी वो लेडी थी, उसने English में पूछना स्टार्ट किया।
वो अमेरिकन थी।
हाँ, अमेरिकन थी।
हाँ,
तो मैं उनसे बोली कि I need Hindi to English translator या English to Hindi translator.
trans
तो जस्ट उसके बगल में थी हिंदी की, वो आ गई और जो अमेरिकन ऑफिसर थी वो उससे English में क्वेश्चन करती थी और हिंदी ट्रांसलेटर जो थी वो मुझसे हिंदी में बात करती थी। तो उसमें पूछना था कि आप जो जा रही हैं कितने दिनों के लिए जा रही हैं। मैं बोली कि जा रही हूँ फाइव सिक्स मंथ में वापस आ जाऊँ। तो किसके पास जा रही हैं? तो मैं बताई कि मैं अपने डॉटर के पास जा रही हूँ। तो उसने कहा कि आपका खर्च कौन उठाएगा?
हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है गाइस, क्योंकि अगर मान लीजिए जैसे हमने मम्मी को इनवाइट किया था, क्योंकि बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन लगे थे और मैं डॉक्यूमेंट्स पे आप लोगों के लिए एक अलग वीडियो बनाऊंगी, तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स मम्मी का पापा का हमने फाइल बना दिया था, तो मम्मी सब लेके गई थी वहां पे।
हाँ,
तो बेसिकली उसमें हम इनविटेशन लेटर यहाँ से US से भेजे थे मम्मी पापा के लिए कि जो भी खर्चा हो रहा है आने में रहने में सारी चीजें हम उठाएंगे। तो वो सब कुछ वो पूछते हैं वहां पे, क्योंकि अगर आपको कोई मान लीजिए नहीं कि आपको कोई इनवाइट करे तभी आप US आ सकते हैं। ये B one B two visa अगर आपका कोई रिलेटिव नहीं है तब पर भी आप US आ सकते हैं TOURIST VISA पे, पर आपको अपना बैंक बैलेंस दिखाना पड़ेगा उतना कि जितने भी दिनों के लिए आप आ रहे हैं वहां INDIA में, कि आप US में उतने दिन अपना खर्चा चला लेंगे और यहाँ पे रहने का खर्चा आपका जितना लगेगा हर दिन के हिसाब से है। इस पे मैंने स्पेसिफिक वीडियो बनाई हुई है, तो वो जाके आप पुराना मेरे प्लेलिस्ट पे देख लेना। तो वो ये सारी चीजें देखते हैं। अगर आपको कोई इनवाइट नहीं किया होता है तो, तो आपको इंडियन बैंक अकाउंट में बहुत ज्यादा पैसे रखने की जरूरत होती है अगर आपको कोई इनवाइट नहीं किया है तो। पर मम्मी के केस में हमने इनवाइट किया था तो वो सारी चीजें मम्मी को नहीं दिखानी थी, इंडियन अकाउंट में कोई पैसा नहीं दिखाना था क्योंकि सारा खर्चा हम उठाने वाले थे, तो इसीलिए उन्हें पता था और जो भी डॉक्यूमेंट्स चाहिए थे वो मम्मी ने दिखा दिया।
हाँ, डॉक्यूमेंट्स तो आ, मतलब देख ली थी पहले ही, उसके बाद फिर पासपोर्ट मांगी और फिर बोली आपका visa लग गया।
हम्म। तो बेसिकली आपका पासपोर्ट वहां रख लेते हैं, वो स्टैंप करते हैं, आपका US का visa उस पर लगा के आपके घर पासपोर्ट भेज देते हैं, चाहे तो आप वहां से भी कलेक्ट कर लो। तो हाँ, ये तो INDIA का इंटरव्यू प्रोसेस हो गया। अब बात करते हैं जब आप अमेरिका के एयरपोर्ट पे उतरते हो तो आप यहाँ तो सारे लोग English बोल रहे होंगे, तो आप क्या करोगे? तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज, जो भी पेरेंट्स आने वाले हैं या जो भी लोग यहाँ आने वाले जिनको English नहीं आती, स्पेशली पेरेंट्स को, आप लोगों को व्हील चेयर ऑप्ट कर लेना चाहिए। इंटरनेशनल से डोमेस्टिक, डोमेस्टिक से इंटरनेशनल, या यहाँ पे शिकागो में उतर के मम्मी को कहाँ जाना है, वो चीजें अगर आपका व्हील चेयर नहीं होगा तो बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एयरपोर्ट काफी बड़े होते हैं और आपको English नहीं आती, लैंग्वेज प्रॉब्लम की वजह से आप किसी से कम्युनिकेट,
बहुत मुश्किल है यदि व्हील चेयर ना हो तो।
हाँ, तो व्हील चेयर कराने से मम्मी क्या फायदा हुआ ये बताओ। जैसे यहाँ फ्लाइट पहुंची,
बहुत बहुत फायदा ये हुआ कि मुझे कोई परेशानी नहीं हुई। जिस जिस काउंटर पे जाना था वो पासपोर्ट मेरा और रिटर्निंग टिकट मांगता है, तो रिटर्निंग टिकट और पासपोर्ट वो बोली, English में ही बोली कि अपने हैंड में रख लीजिए।
सबसे इम्पोर्टेंट, हाँ, तो बेसिकली आपको अगर वर्ड्स भी समझ आते हैं English के, ऐसा नहीं मतलब जैसे उसने बोला पासपोर्ट, उसने बोला मान लीजिए रिटर्न टिकट, तो आपको इतना अगर बेसिक English आती है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी।
हाँ, तो मैं हाथ में रखी और हर काउंटर पे वो व्हील चेयर से ले गई और खुद काउंटर पे बढ़ा दी।
तो बेसिकली मम्मी बस चेयर पे बैठी हुई थी, सो
शिकागो में जो ऑफिसर बैठे थे अमेरिकन, पासपोर्ट मांगा, पासपोर्ट दी और कुछ बोलना चाह रहे थे लेकिन मैं उनको समय नहीं दी, रिटर्निंग टिकट काउंटर पे दे दी।
हम्म दिखा दिया गया।
उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं कहा, दोनों वापस किया और फिर व्हील चेयर वाली हमको लेकर के, लेडीज़ थी व्हील चेयर वाली, बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छे से व्हील चेयर वाले लोग लाते हैं।
आगे लेके।
मतलब पता ही नहीं चलता है कि मैं इंग्लिश नहीं जानती हूँ। पहले से तो मैं काफ़ी डरी हुई थी, इसलिए कि कभी मैं अमेरिका आई नहीं थी, इतनी लंबी दूर सफ़र की नहीं थी।
<laughs>
अब मेरा अंदर से डर भाग गया।
वापिस। हाँ अब अगली बार आओगी तो डरोगी नहीं। वैसे कोई नर्वसनेस नहीं होगी कि अब दूसरे पराये देश में जा रहे हैं कैसे होगा।
नहीं नहीं, अब मैं अगली बार जब आऊँगी तो बिल्कुल हंस करके आऊँगी। इस बार तो बहुत नर्वस थी। अगर व्हील चेयर कर लो तो कोई परेशानी नहीं।
हाँ। तो वो बेस्ट है। तो उसके लिए गाइज़ आपको पहले से बुक करना होता है व्हील चेयर और स्पेशली अगर ओल्ड एज के आप लोग पेरेंट्स वगैरह हैं, ऐसे तो यंग को भी मिल जाता है बट ओल्ड एज वालों को प्रेफरेंस दी जाती है, वैसे यंग को भी मिल सकता है। तो व्हील चेयर करवा लेना आप, बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको ट्रैवल में। और दूसरी चीज, इमिग्रेशन पे वापस आते हैं, यहाँ अमेरिका के एयरपोर्ट पे एक्चुअली में जब भी आपका इंटरव्यू होगा या इमिग्रेशन के टाइम पे आपसे सवाल जवाब पूछे जाते हैं तो उनके पास आपका पूरा डिटेल होता है, क्योंकि हम लोगों ने ऑनलाइन सारा फॉर्म भरा हुआ होता है।
हाँ, कंप्यूटर पे देखते रहते हैं उन लोग।
हाँ, तो उनके पास सारी चीजें होती है। बेसिकली वो कुछ एक दो सवाल पूछते हैं पूछते हैं, वरना नहीं भी पूछते हैं।
वो तो दिल्ली में भी पूछे थे,
और हाँ, हमने एक मम्मी को लेटर लिख के दे दिया था ऑफिसर के लिए, जो यहाँ के ऑफिसर के लिए, इंग्लिश में, और उसमें हमने यही सब लिखा था कि मम्मी को इंग्लिश नहीं आती, मम्मी को हिंदी हाँ हाँ, तो मम्मी को अगर कोई सवाल पूछे तो वो आपको इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेटर बुला के पूछें, या फिर आप सब हमें कॉल कर लेना।
मैं ये लेटर दी थी उनको।
तो मैंने अपना और अमोद का नंबर डाल दिया था उस लेटर पे कि अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें कॉल कर लेना, तो हम आपका आपकी क्वेरी दूर कर देंगे। और बाकी जितने डॉक्यूमेंट्स वगैरह थे उन्हें ऑनलाइन सारी चीजें दिख जाती हैं। तो मम्मी ने जैसे आपको बताया कि जस्ट उसको पासपोर्ट दिया और रिटर्न टिकट दिया, ऑफिसर ने आगे कोई भी सवाल जवाब मम्मी से नहीं किया और बोला चलिए आगे, तो हाँ ओके ओके कर दिया।
ओके,
तो जो व्हील चेयर वाली बंदी थी वो आगे लेके निकल गई और बस उसके बाद तो हम लोग सामने खड़े थे।
वो बहुत अच्छी थी लेडी,
हाँ, और सामने हम लोग खड़े थे तो हम लोग मिल गए। तो पूरी की पूरी जर्नी बहुत स्मूथ रही। अगर आप लोगों को इंग्लिश नहीं आती, कोई भी लैंग्वेज आती है, हाँ हाँ, मम्मी को मतलब सोच लीजिए, मम्मी अगर इतना कॉन्फिडेंटली कह रही हैं तो बहुत बड़ी बात है,
कोई नर्वस होने की जरूरत नहीं। अगर जिसको टूटी फूटी भी इंग्लिश नहीं आती है वो लोग भी व्हील चेयर करने से बहुत आसानी से आएंगे, जो कि बिल्कुल अनपढ़ हैं।
आसानी से आ सकते हैं। हाँ हाँ
वो भी एक कागज पे लिखा रहेगा और व्हील चेयर वाले खुद ही अपने आप पहले बता देते हैं कि इनको कहाँ जाना।
हाँ हाँ,
जैसे दिल्ली में जैसे व्हील चेयर वाला आया वो बता दिया कि अपनी बेटी के।
तो जितनी आसानी से मम्मी पहुंची वैसे आप सब भी यहाँ अमेरिका आ सकते हो बहुत आसानी से, लैंग्वेज की कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
ठीक है, सभी को bye bye.
Alright guys, stay happy, stay fit, bye bye.